नमस्कार दोस्तों मेरा नाम शर्वधीरज है आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जब आप जमैटो के पास जाते हो टाइप्स के लिए तो आपको किस प्रकार के फॉर्म भेजता है जो कि आपको साइन करके अपने स्टैंप लगा के वापिस भेजने पड़ती हैं अगर आपने साइनप नहीं भी किया है या आप करना चाहते हैं तो आप मुझे वर्टसप पे कांटेक्ट कर सकते हैं वह सारे फॉर्म में आपको अवेलबल करा दूँगा ताकि आप एडवांस में वह सारी हीजे समझ सकें कि आपको क्या-क्या साइनप करने होते हैं ब यह पार्टनर्शिप में किसी के साथ कर सकते हो यह फिर आप इन्विजली भी यह काम कर सकते हो उसके बाद दूसरा आपको GST नंबर भी चाहिए होता है आगर आपके पाद GST नंबर नहीं है तब भी आप स्विगी या जमैटो के साथ टाइप पर उनकी अलग कंडिशन हो पर जब आप फसाई लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हो तो आपको एक application number मिल जाता है उसके बिहाफ पर भी आप जाके अपना registration करवा सकते हो इसके बाद आपको एक menu प्रिपेर करना होता है वो menu जो कि आपको अपने restaurant के लिए आपने चूज किया है अब उस menu कि अगर हम लोग बात करें तो आप एक अच्छी quality कि किसी computer वाले से जाके बनवा लीजिए क्योंकि अगर आप simple word format में या excel format में इस a matter को देते हो तो वो उसको लेते नहीं है चेक उनको अपना cross करके दे सकते हैं जिससे कि उनको आपके पूरे account की detail पता जल जाती है और आपको जो भी पैसा आप काता है वो सारी चीज़े आपको भेज सकते हैं आपके उन लोगों के लिए उन दो में से आपको एक भरना पड़ता है एक के अंदर जो कि जिसके की पास GST number होता है वो एक टाइप का भर सकता है और जिसके पास GST number नहीं है वो बी टाइप का फॉर्म भर सकता है पर मेरी सला यह है कि आप GST का नंबर लीजिए या फिर आ देनी पड़ती है आपका नाम आपके जो लीगल आइडेंटिटी है वो सारी चीजे आपका एड्रस कॉंटेक्ट परसन का नाम आपकी कंपनी की सील आपके सग्नेचर पूरे करवा दिये जाते हैं बैंक अकाउंटी डीटेल्स आप उनको देनी पड़ती है उसके बाद जो उन से अगर आप जानते हैं उनसे बास भी कर सकते हैं आपके को कमिशन कम भी कर सकते हैं कहीं पर भी ऐसा हाड and पास रूल नहीं है कि उनको उतुन की करोille करने आपको इस फॉर्म में भरनी होती है, सब कुछ भरके आप इसको स्केन करके उनको वापिस भेजते हैं, उसके बाद अगर आपके पास GST नमबर नहीं है, तो आपको सेम यही डिटेल्स देनी होती है, बाकि आपको यह नहीं बताना होता है कि आप अपने खाने पे कितना परस है, तो आपको वह देना पड़ता है, तो यह सारे डॉक्यमेट जब आपको स्केन करके भेज देते हो, तो वह आपको अपने इसमें अपने प्रेटफॉर्म में और कुछ समय के बाद आपको सिखा दिया जाता है कि किस तरीके से और आते हैं, और आप और रिसीव करने लग सिनर्जी और नॉन सिनर्जी होता है, यह दो तरीके के मॉडल पर फिलहाल जो जमेटो काम कर रहा है, आप उनके बारे में भी उस फॉर्म में अच्छे से पढ़ सकते हैं, बाकि पूरी ट्रम एंड कंजिशन लिखी होती है, आप वो सारी चीज़े इवन जाके पढ़ सकते हैं, आप इस फॉर्म के लिए मुझे नीचे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे वर्टसप नंबर नीचे आपको मेल जाएगा, तो चलिए वीडियो कैसी लगी है, आप मुझे बताना, बाकि किसी भी नए टॉपिक पे क्लाउड किशन से रिजटेट आपको कुछ भी बारिक से बारिक चीज आपको पता करनी है, तो आप मुझे नीचे लिख सकते हो, बाकि आप मेरे क्लाउड किशन का बेसिक और एडवांस कोर्स भी ले सकते हो, ताकि आप लोगों को बेनिफिट हो, और आप लोगों को एडवांस में ही सारी चीज़े पता चलता है, ताकि आने वाल जिन्हों ने आज से तीन या चार महिने पहले मेरे कोर्स लिये थे, और मेरी कंसल्टेंसी के अंदर ही वो यह सारे काम कर रहे हैं, और आप देखिए कितने लोगों ने अपना स्टाट अप भी कर दिया है, अगर आप भी चाहते हैं मेरी क्राउड को लेना, तो आप नीचे मुझे कांटेक्ट का सकते हैं, मेरे वर्टसप का नमबर नीचे दिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो चाहिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए जाहिए